So welcome to my YouTube channel Unstoppable Indian. आज हम करेंगे धमाका। बाकी बहुत सारे क्रैकर्स की हमने testing कर ली है, आप वीडियो देख सकते हैं जाके चैनल पे। और आज हम एकदम जैसे मैंने बोला धमाका करेंगे, तो आप समझ गए होगे। अपने पास है धमाकेदार चीज़, अपने पास है VIP Andhi tufaan. भाई इसका तो डब्बा भी ऐसा एकदम डरावना सा Andhi tufaan है हमारे पास। उसके बाद है हमारे पास Cornation का फॉइल, Cornation का नाजी और क्लासिक ग्रीन। तो आज मैं आपको इन सब की testing दिखाता हूँ और देखते हैं किस में कितना दम है और कौन ज़्यादा तेज़ आवाज़ करता है। आज क्लियर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे स्टार्टर के लिए थोड़े छोटे से लड़ी से स्टार्ट करते हैं और फिर अपना आएगा बाद में धमाका। तो पहले हम लड़ी जलाते हैं। तो भाई ये थी अपनी लड़ी, अब हम चलेंगे नेक्स्ट पे। तो अपने पास है नेक्स्ट आइटम बुलेट। ये बुलेट की हमने सुतली थोड़ी सी छील दी है क्योंकि हमें अभी पता नहीं है कि इस बुलेट में से अनार निकलेगा। नॉर्मली अनार निकलता है पर किसी किसी में नहीं भी निकलता, तो अभी पता नहीं इसमें अनार निकलेगा कैसे। तो हमने इसकी थोड़ी सी सुरी छील दी है कि अब जैसे भी फटे। अब देखते हैं कैसे फटता है, कितना तेज़ फटता है। तो भाई ये बुलेट था तगड़ा, इसमें अनार भी जला। भाई मेरे तो कान में सीटी बज गई, बहुत तगड़ा बुलेट था साइज़ के हिसाब से। और ये बुलेट इतना तेज़ फटा है तो भाई ये जो अपने पास रखा हुआ है, ये जो पूरा हमारे पास असला रखा हुआ है, ये तो भाई कुछ धमाका ही कर देगा। तो चलो अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट स्टार्ट। ये अपना है Anaar bomb, अब हम इसको जला के देखते हैं। भाई बुलेट तो बहुत तेज़ था, अब एक बार इसको जला के देखते हैं। तो बुलेट के बाद है बारी Anaar bomb की। इसमें से तो पक्का अनार निकलना चाहिए। अब बाकी देखो, इसको जलाते हैं।
भाई ये था Anaar bomb. इससे मेरे को इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी, पर बहुत अच्छा था क्योंकि इसमें अनार की टाइमिंग अच्छी थी। Bullet bomb से आवाज़ थोड़ी कम थी बट बहुत अच्छा था क्योंकि अनार बहुत अच्छा था। अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे अपने असले बारूद पे, तगड़े वाले Pataakhe पे, धमाका होगा जिनसे। तो हम शुरू करेंगे छोटे से, या फिर थोड़ा कह लो कि सस्ते से लेके महंगे पे जाएंगे और छोटे से बड़े पे जाएंगे। तो पहले हम अभी स्टार्ट करेंगे अपने क्लासिक से। तो पहले हम चलाएंगे क्लासिक और इसको देखते हैं क्या साउंड करता है। हो सकता है कि वीडियो में उतना साउंड ना क्लियर आ रहा हो, और वो हम आपको बता देंगे कि कैसा लगा सामने से सुनने में। तो अभी इसको जलाते हैं। तो ये अपना हो गया क्लासिक ग्रीन, ये हमने जला लिया, इसकी आवाज़ अच्छी थी। अब सेम साइज़ में ही है बट ये है नाजी। नाजी मतलब Cornation का, तो भाई ये तो सबको ही पता होगा। तो अब इसको देख लेते हैं। असल में बात है कि जो क्लासिक का है मतलब साइज़ सेम है बट प्राइस में डिफरेंस है। क्लासिक का है थोड़ा सस्ता और Cornation nazi तो भाई महंगा होता ही है। और साउंड में भी जहाँ तक मुझे लगता है फ़र्क आएगा। अब देखते हैं कितना आएगा, तो चलो इसे देखते हैं। तो ये था हमारा Cornation का नाजी और ये क्लासिक ग्रीन से था हैवी, क्लासिक ग्रीन से ज़्यादा साउंड किया। अब अपने पास है Cornation nazi के बाद Cornation nazi foil. ये ग्रीन था, ये फॉइल है और ये ग्रीन से महंगा है। तो देखते हैं कि ये महंगा है बस या फिर ये थोड़ा फटता भी तेज़ है। तो आइए इसे जलाते हैं अब एक बार। बंद कर दे। भाई साहब ये बहुत तेज़ था, मतलब Nazi green तो था अच्छा, पर ये कुछ अलग लेवल था भाई। सर एकदम मेरे सर में लग रही है अभी तक आवाज़ इसकी, जो फटा है ना बहुत तगड़ा, आसपास की गाड़ी सारी बोल गई हैं। अब अपने पास जो है, अब मुझे सोचने में भी लग रहा है कि मैं इनको जलाऊं कि नहीं जलाऊं, जब Cornation इस साइज़ में ऐसी आवाज़ दे रहे हैं, ये भाई क्या करेंगे। तो पहले हम करते हैं Andhi tufaan को। हाँ देखते हैं भाई ये इतना बड़ा Aalu bomb क्या आवाज़ करता है, चलिए देखते हैं।
तो भाई ये था Andhi tufaan, और ये मैं बता रहा हूँ जब आप जलाओगे ना ये Andhi tufaan ले आएगा। अब माइक क्या करता है, फ़ोन का माइक आवाज़ को थोड़ा सा कम कर देता है उस लेवल पे, ताकि कान ना ख़राब हो, और उसके लिए आवाज़ को कम कर देता है। बट ये जो फील किया है ना, ऐसे मतलब बॉडी में वाइब्रेशन फील हुई है, इतना तेज़ ये फटा है। अब मुझे नहीं पता है कितना जस्टिस करेगा माइक, हालांकि मेरे पास एप्पल का 14 प्रो से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब वो माइक कितना जस्टिस करेगा कितना नहीं मुझे नहीं आइडिया, बट अगर आपको मेरे ऊपर भरोसा है, ये बहुत तेज़ फटा है, बहुत तेज़। तो फ़िलहाल हमारे पास वही है लाइन से, पहले ग्रीन, उससे तेज़ फिर हमारा Cornation का ग्रीन फटा नाजी, उससे तेज़ हमारा फॉइल फटा, उससे तेज़ हमारा फटा Andhi tufaan. अब हमारे पास VIP जो ऑलमोस्ट सेम साइज़ है, इससे Andhi tufaan से थोड़ा बड़ा साइज़ है, और ये दूसरे कंपनी की तरफ से आता है, दूसरे Fireworks की तरफ से। अब इसे एक बार जला के देख लेते हैं कि ये कैसी आवाज़ देता है और हमारा किंग कौन निकलता है आज का। तो भाई ये था VIP, और <laughs> मेरे कान गूंज रहे भाई अभी तक। तो ये देखो किंग कौन था इस वीडियो में, सबसे तेज़ पटाखा कौन सा फटा, कोई डाउट ही नहीं है, एक तरफा अपना VIP। तो भाई VIP पटाखा वो फोड़ेगा जो खुद एक VIP होगा। <laughs> सीधी बात भाई, बहुत तेज़ फटा है। तो जैसे हमने प्रिडिक्ट किया था, जो हमने प्रेडिक्शन करी थी कि कौन सा तेज़ फटेगा कौन सा नहीं, तो जिस हिसाब से हमने सीक्वेंस में रखा था, जिस हिसाब से लाइन में, वैसे ही फटा है। सब अच्छे फटे हैं। पहले क्लासिक का ग्रीन, उससे तेज़ नाजी Cornation, उससे तेज़ नाजी का फॉइल Cornation का, उससे तेज़ Andhi tufaan, और आप साइज़ देखो इनका, और सबसे तेज़ VIP, ये जो अपना VIP है सबसे तेज़। और बाकी अपना साइज़ के हिसाब से Bullet bomb भी बहुत अच्छा फटा, और प्राइस के हिसाब से भी। और बाकी जो अपना अनार था, Anaar bomb, वो फटा सबसे स्लो इन सब के कंपैरिजन में, बट ठीक है क्योंकि वो Anaar bomb है, उसमें से अनार निकला और अच्छी टाइमिंग के हिसाब से निकला। वो एक पटाखा था, उस हिसाब से बहुत अच्छी, बहुत से अनारों की भी इतनी टाइमिंग नहीं होती, तो बहुत अच्छा था। आज की वीडियो आपको कैसी लगी उसको आप comment में बताएं। अच्छी लगी तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और टेस्टिंग आएंगी अभी तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बाकी टेस्टिंग वीडियोस का। हो सकता है यहाँ पे भी आपको वीडियो पे दिख रहा हो अभी, आप क्लिक करें, चैनल में जाएं, बाकी टेस्टिंग करें। और किस चीज़ की आपको टेस्टिंग चाहिए आप comment करें, और उसकी टेस्टिंग भी धीरे धीरे आगे आती रहेगी। आज के लिए इतना ही, तो सारे भाइयों को राम राम, बाय बाय।